तो स्वागत है आपका एक और नए नॉलेजिबल वीडियो में आज ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही महत्रपुन और यूसफुल होने वाली है क्योंकि आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यहां तो इस वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही यूसफुल होने वाली है इसलिए इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा और जो लोग इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं इस चैनल पर नए पहली बार आएं मैं उनसे यह रिक शुरू कर लेते हैं CNG गैस का यूज हम सब करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि CNG की जो प्रॉपर फुल-फॉर्म है वह क्या है मैं आपको बताता हूं CNG की जो फुल-फॉर्म है वह कंप्रेस्ट नेचुरल गैस जिसे हिंदी में संपीडित प्राकरतिक गैस भी कहते ह हैं यह घैस का जो उतपादन हुआ ता जो इसके पहरी बार जो इसका यूस वा था वो 1930 में वहा था कि वीदेशों में इस गैस्का बहुत हूँ होता है और भारत में इसका इन धन में बीषख होता है यह gas, CNG gas बाकी जो fuel है उनसे काफी useful है, बहुत ही लाबदा है क्योंकि इसके उप्योग से परियावरान को किसी प्रकार का भी नुकसान नहीं है, इसलिए जो हमारी जो सरकार है, जो government है, वो इसके उपर बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है, इसलिए आज कल जो सभी लोग हैं वो CNG की तरफ ही मूव कर रहे हैं और जो लोग petrol या diesel गाड़ी यूज करते हैं, वो कोशिच करके CNG की तरफ ही मूव कर रहे हैं, या फिर अपनी गाड़ी में CNG लगा रहे हैं, तो आज हम यह जान लेते हैं कि CNG जो लोग लगवा रहे हैं, उसका क्या फाइदा है और क्य नुकसान, देखिए हर चीज का कोई ने कोई फाइदा और नुकसान दोनों होता है, तो हम एडवांटेज और बेनिफिट हम दोनों के बारें बात करेंगे, पहले हम बात कर लेते हैं, बेनिफिट की, उससे पहले में आपको एची बता दूँ कि एक सर्वे के मुताबिक, अगर कोई भी व्यक्ति अपनी गाड़ी में CNG यूज करके CNG चलाता है, CNG गैस पर अपनी गाड़ी को चलाता है, तो करीब अगर उसकी रोज की रणिंग 30-40 किलोमेटर है, तो वो साल के कम सकम 30-40 हजार रुपे अपने सिर्फ फ्यूल-फ्यूल के बचा लेता है, और वह लिए इसका बहुत ही जो यूज है वो दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है, उसकी डिमांड भी बढ़ती जा रही है, तो जिस और जिस सिटी में CNG अवेलेबल नहीं थी, वहां की गवर्नमेंट भी CNG को ज़्यादा प्रेफ्रेंस दे रही है, और वहां पर CNG अवेलेबल कर कि यह पैटल और डीजल के मकाबले काफी सस्ती है, जहां पैटल और डीजल की रेट 100 रुपए या उससे ऊपर है, वहीं CNG आपको 70 या 75 रुपए के आसपास आपके शहर के आपके राजी के जो अनुसार जो प्राइस चल रहे है, इसके आसपास आपको मिल जाएगी, जो बहुत बड़ा डिफ्रेंस से करीब 30 रुपए के हिसाब से आपको काफी गैप मिल जाएगा, तो यहां बहुत बड़ा डिफ्रेंस देखनों के मिल जाता है, जिसकी वेशसे इसकी डिमांड बढ़ती जा रही है, अगला बेनिफिट के हम बात करें, सेकी नमर तो वह यह है इसका है कि इसका जो माइलेज है वह पटल और डेस्ल डिजल की जो गाडिया है जो एजन की जल रही है, उसके मुकाबले माईलेज का मिल जाता है, जब पेड़ डेसल की गाडियां आपको 18 भास किलो मेटर के हिसाब है, पैसे तिय pose यह ही है, वही up के मुकाबले 26-27 किलोम के लिए हमारे पर्यावरंड के लिए बहुत ही नुकसान दायक है उसके उसके निकलने वाली जहरीली गैसे जो है हमारे परियावरंड को बहुत ही नुकसान पहुचाती है वहीं अगर बात करें सिए एंजी कार की रिसेल वेल्यू बाकी जो पेट्रल डीजल की जो गाड़ी है उनके मुकाबले काफी अच्छी मिल जाती है क्योंकि इसकी डिमांड मार्केट में बहुत जादा है कोई भी कस्टमर अगर बात करता है तो सबसे पहले वह सिए गाड़ी की डिमांड करता है ज इस gas cylinder को अपनी गाड़ी में लगाते ही आपका जो engine का sound है वो काफी हद तक कम हो जाता है और आपका engine जो है एकदम गाड़ी स्मूथ चलने लग जाती है कर लेते हैं इसके नुकसान के इसका सबसे बड़ा जो नुकसान जो हो है यह कि जब आप गाड़ी में CNG का cylinder fit करवाते ह हैं तो इसकी वजये से पूरा जो आपके गाड़ी के लिए पीच्छे का जो बूत इसको हम हिंदी में भी बोलते हैं वह पूरे भर जाता है जिसकी वज़से समान लखने की बिलकुल भी जगें मचती है पूरे गाड़ी के डिगी जो बूत सभी आप अगर आपके अपने तो आपको समान केरी लगेज करने में काफी दिक्कत होती है एक और नुकसान की बात करें तो वह यह है कि जो गाड़ी जो सी एंजी के जो सीलेंडर होता है वह फिट करवाने के लिए बहुत ही वह बहुत कोस्टली हो जाता है क्योंकि अगर आप बात करें सी एंजी की सिलेंडर को फिट करवाने की तो यह नॉर्मली 10-15,000 में फिट नहीं होगा इसको फिट करवाने करीब 50,000 से लेकर 60,000 के बीच में आपको पे करना पड़ेगा तब जाके यह सिलेंडर आपकी गाड़ी में फिट होगा इसलिए बहुत कोस्टली हो जाता है इसलिए हर कोई इसको लगाने से थोड़ा परेज भी करता है या इसके बारे में काफी सोचता है और जो बहुत बड़ा नुकसान है C&G लगाने का वह यह है कि जो सिलेंडर होता है C&G का वह काफी भारी होता है जब आप उसमें घ्यास भरवा लेते हैं तो उसका वजन और बढ़ जाता है और अगर अगर आप उसमें किसी अपने पैसेंजर्स को या किसी को बिठा के या समान रखके तो जादा समान ढखके या उसको ज़्यादा भरके गाड़ी को चलाते है तो उसकी वज़े से जो एक disadvantage है जो काफी लोगों को पता नहीं है एक और इसका बहुत बड़ा disadvantage है जो नुकसान है वो यह है मैं आपको बता दू कि जो petrol गाड़ी होती है उसकी जो servicing है वो normally 10,000 km पर हम करवाते हैं लेकिन अगर आप CNG की गाड़ी यूज कर रहे हैं या करते हैं या करने वाले हैं तो मैं आपको बता दू कि इसकी जो servicing है वो करीब 6,000 या 7,000 km आपको इसकी service करानी पड़ेगी और सबसे बड़ी बात आपको इस चीज का ध्यान लगना है कि engine oil और coolant के साथ आपको गाड़ी का engine का air filter भी change करवाना है यह बहुत compulsory है नहीं तो annual time में आपको गाड़ी के engine में कोई प्रॉलम आनी शुरू हो जाएगी तो इसका आपको जरूर जरूर ध्यान लगना का अफी लोगों को अभी इस बार में पता नहीं है लेकिन मैं के जरूर पताईगा अगर आपकी कोई भी thoughts है या आप कुछ भी जानकर लेना चाहते है तो आप मुझे जरूर कमेंट करके बताएं और कुछ नया जानना चाहते है तो आप वह भी मुझे बताएं मैं आपको उसका जवाब जरूर दूंगा और अगर वीडियो आपको अच